एक टीचर क्लास में प्रवेश किये और छात्रों को कहते हैं कि आज मैं आप लोगों को अद्भूत परिक्षा देना चाहता हूँ यहां आपके सामने चेर रखी है आपको सिद्ध करना है कि इस चेर का स्तित्व नहीं सब लोग घबरा गए बोले किया बात कर रहे है सर चेर तो सामने दिख रही है तब एक चात्र उठकर कहता है कौन से चेर की बात कर रहे हूँ मुझे तो कोई चेर ही नहीं दिखता है तो टीचर ने का यह सबसे अच्छा उत्तर है क्योंकि मैंने आपके सामने एक समस्या प्रस्तूत की लेकिन इनका समाधान ऐसा है कि वास्तों में ये प्रश्ण के चारों तरफ घूम के उसके आगे निकल गए इसलिए कहा गया है श्रद्धा कार्थ क्या होता है कि क्रिश्ण भक्ति करने पर जीवन की बड़ी से बड़ी समस्या जन्ममृतु जराव्याधी इसका दर्शन न करना पड़े तो कई बार लगता है कि इतने सरल मार्ग से इतनी जटिल समस्या का समाधान हो सकता है अवश्य हो सकता है अगर हम शास्त्र और बड़े-बड़े आचारियों के दिये गए मार्ग पर चलते-चले जाएं तो ये कारे हम अवश्य सिद्ध कर सकते हैं आईए हम वास्तों में अपने जीवन में इस सरल श्रद्धा का विकास करें जिससे हर प्रकार के जटिल परिस्थित्यों में भी हम बड़ा स्पष्ट सरल और सीधा मार्ग ढूंड कर वास्तविक सनातन सुख को प्राप्त कर सकें